इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं electronics verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि SMPS supply के अंदर जो हमारा फ्यूज लगा होता है, अगर वो कभी ख़राब हो जाए तो उसके जगह पे हम कितने ओम और कितने वाट तक की एक रजिस्टर को लगा सकते हैं। और कभी कभी क्या होता है कि बहुत सी रजिस्टेंस हमें नहीं मिलती है, तो मैं ये बताऊंगा कि आप कितने से कितने तक की रजिस्टेंस जो है आप फ्यूज के अंदर यूज कर सकते हैं। क्योंकि जितना भी मैंने प्रैक्टिकल आपको अपना सीखा है उतना ही मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैंने आज तक जितनी रजिस्टेंस फ्यूज के अंदर यूज करी है AC के अंदर, तो वही मैं आपको बताऊंगा कि उसमें कितने से कितने तक की रजिस्टेंस जो है आप लगा सकते हैं। तो पहले ज़रा देखिए, ये एक मोबाइल चार्जर है। यहाँ पर देखिए 2.2 ohm की रेजिस्टेंस लगी हुई है हाफ वाट के अंदर। ये हमारा हाफ वाट के अंदर रेजिस्टेंस है। तो देखिए बहुत से भाई मेरे पे कमेंट करके ये कहते हैं कि सर ये हाफ वाट की रेजिस्टेंस हम कैसे पहचानेंगे। तो इसका जो है दोस्तों, अगर कोई रेगुलर इनको लगाता रहता है तो वो साइज़ से जो है पता लगा लेते हैं कि कौन सी रेजिस्टेंस हमारे हाथ के अंदर है, उसके साइज़ से उनको पता लग जाता है। लेकिन फिर भी मैंने आज क्या करा है कि दोस्तों एक स्केल को ले लिया है मैंने। तो स्केल देखिए, मैं इसी से ही आपको करके दिखाऊंगा कि रेजिस्टेंस आप कैसे कर सकते हैं। तो देखिए जो क्वार्टर वाट की रेजिस्टेंस होती है तो वो देखिए लगभग आधे सेंटीमीटर की ही होती है। ये देखिए ये आधे सेंटीमीटर के अंदर आ रही है। लेकिन आपको क्या करना है, फ्यूज के अंदर हमेशा कभी भी यूज करनी है तो 1 वाट की ही रेजिस्टेंस यूज करनी है, 1 वाट से नीचे नहीं करनी है। और मैं वही आपको बताऊंगा कि आप कितने ओम से लेकर कितने ओम के तक की लगा सकते हो। तो देखिए इसको जब मैं रखता हूँ तो देखिए ये 1 सेंटीमीटर के आसपास है। तो इससे आपको ये पता लग जाएगा कि 1 वाट की जो रेजिस्टेंस है वो 1 सेंटीमीटर के आसपास होती है। देखिए दूसरी भी 1 वाट की रेजिस्टेंस है, ये रही हमारे पास। इसको भी देखिए जब मैं नापता हूँ तो ये भी 1 सेंटीमीटर के आसपास है। लेकिन जब मैं क्वार्टर वाट की रेजिस्टेंस को लेता हूँ तो देखिए वो 1 सेंटीमीटर की नहीं होगी। देखिए आधा सेंटीमीटर, ये हमारी क्वार्टर वाट की रेजिस्टेंस है, ये आधा सेंटीमीटर के ऊपर है। और 1 वाट की जो रेजिस्टेंस है वो सीधा हमारा 1 सेंटीमीटर, ये देखिए। तो इस हिसाब से आपको पता लग जाएगा कि ये जो रेजिस्टेंस है हमारी 1 वाट की है। तो एक तो ये पता लग गया ये हमारी रेजिस्टेंस 1 वाट की है। स्केल से मैंने आपको दिखा दिया, इस तरीके से आप नाप सकते हैं अगर आपको अंदाजे से नहीं पता है तो। आप देखिए इसके अंदर, देखिए इसके अंदर रेजिस्टेंस नहीं है, इसके अंदर यूज करा गया फ्यूज का। तो ये देखिए ये एक फ्यूज ही होता है। देखिए AC line है, AC line से जाके फिर एक फ्यूज लगा हुआ है। तो फ्यूज देखिए यहाँ पर 2 एम्पियर 250 वोल्टेज। ये फ्यूज अगर कभी ख़राब हो जाता है तो यहाँ पर आप रेजिस्टेंस का यूज कर सकते हैं। तो रेजिस्टेंस आपकी कितनी होगी, रेजिस्टेंस आपकी होगी 1 ohm से लेकर 1 ohm से लेकर और आपकी 22 ओम तक रेजिस्टेंस होगी, यानी कि 1 ohm से लेकर और 22 ओम तक की रेजिस्टेंस इसके ऊपर आप लगा सकते हैं। तो देखिए उसके अंदर मैं बता भी देता हूँ आप कौन कौन सी लगा सकते हैं। तो देखिए आप इसके अंदर 1 ohm, 2.2 ohm, 4.7 ohm, 5.6 ohm, 10 ohm और 10 ohm के बाद आ जाती है हमारी 10 ohm के बाद हमारी 15 ohm, 15 ohm के बाद हमारी 18 ohm, 18 ohm के बाद हमारी 22 ohm। तो इतनी रेजिस्टेंस जो है आप यूज कर सकते हैं जो फ्यूज के ऊपर है। एसी फ्यूज जो होता है हमारा एसी 230 वोल्ट, एसी 230 वोल्ट पे आप जो हैं इनको यूज कर सकते हैं। तो देखिए मैंने आपको ये बताया कि आप कितने से कितने तक की रेजिस्टेंस को यूज कर सकते हैं। ये ओम्स की हो गई। इनकी वाटेज कितनी होगी, इसकी वाटेज आपको लेनी है। अगर आप मोबाइल चार्जर के अंदर यूज कर रहे हैं तो आप यहाँ पर क्वार्टर वाट की रेजिस्टेंस को लगा सकते हैं, मोबाइल चार्जर के अंदर यूज कर रहे हैं। लेकिन अगर मोबाइल चार्जर से अदर के अंदर आप ये कहीं भी यूज कर रहे हैं तो इसमें आपको 1 वाट की ही रेजिस्टेंस लगानी होगी। तो मैंने आपको बताया कि 1 ohm से लेकर आप 22 ohm तक की कोई भी रेजिस्टेंस लगा सकते हैं। और अगर आपको सर्किट के अंदर ये नहीं पता लग रहा है कि कितने वाट की हमें रेजिस्टेंस लगानी है तो आप सीधी 1 वाट की रेजिस्टेंस लगा सकते हैं। मैंने आपको एक स्केल से बना के दिखाया कि आप रेजिस्टेंस कैसे पहचान सकते हैं कि वो 1 वाट की है या नहीं है। तो देखिए यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस का यूज करा गया है, 2.2 ohm मोबाइल चार्जर है। इसके अंदर देखिए हाफ वाट की रेजिस्टेंस लगी हुई है, बाकी सारी ये क्वार्टर वाट ही है, हाफ वाट की रेजिस्टेंस यूज करते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो है फ्यूज लगा हुआ है, अगर ये कभी भी ख़राब होता है तो ख़राब होने के बाद आप यहाँ पर भी रेजिस्टेंस का यूज कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे फ्यूज जो हैं ज़्यादातर हमें नहीं मिलते हैं। और इसको जो है मल्टीमीटर से आप कैसे चेक कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए मल्टीमीटर को जो है कंटिन्यूटी पे लाके और मल्टीमीटर को देखना है कि अगर ये बीप इसके अंदर बज रही है तो हमारा फ्यूज़ सही है। तो देखिए इसके अंदर बीप बोल रही है, यानी कि ये फ्यूज़ जो है एकदम सही है और सही कंडीशन के अंदर है। अगर इसके अंदर बीप नहीं आती तो हमारा ये फ्यूज़ जो है ये ख़राब होता। उसी तरीके से देखिए एक फ्यूज़ कुछ इस तरीके से होता है। ये देखिए ये मोबाइल चार्जर, ये ओरिजिनल चार्जर है और ये हमारा थोड़ा लोकल के अंदर है।
तो देखिए इसके अंदर भी देखिए कैसा फ्यूज लगाया गया है। देखिए 1 वाट 1 एम्पियर 250 वोल्टेज का फ्यूज है, ये इसका फ्यूज है। ये देखिए ये इस तरीके से देखिए एसी लाइन यहाँ से, फिर ये फ्यूज है। अगर ये भी कभी ख़राब हो जाता है तो आप मल्टीमीटर से चेक करके यहाँ पर भी 1 वाट की रेजिस्टेंस का यूज कर सकते हैं। और रेजिस्टेंस मैंने आपको बता ही दिया कि आप जो हैं 1 ohm से लेकर और 22 ohm तक की रेजिस्टेंस कोई सी भी लगा सकते हैं, सारी आपकी वर्क करेगी। तो देखिए यहाँ पर देखिए सर्किट के अंदर इसी तरीके से यूज करा गया है। तो देखिए पहले यहाँ पर देखिए फ्यूज लगाया गया, फ्यूज के बाद यहाँ पर रेजिस्टेंस लगाई गई है। ये देखिए रेजिस्टेंस से होके फिर यहाँ पर गया है। तो रेजिस्टेंस कौन सी है हम ज़रा मल्टीमीटर से एक बार चेक कर लेते हैं, क्योंकि मैंने जो आपको बताया कि 1 ohm से लेकर और 22 ohm तक की रेजिस्टेंस आप लगा सकते हैं। तो हम क्या करते हैं 200 ohm के ऊपर मल्टीमीटर को रखते हैं और हम ये देखते हैं कि इसके अंदर जो रेजिस्टेंस को यूज करा गया है वो कितने ohm की रेजिस्टेंस को यूज करा गया है। तो अभी पता लग जाएगा हमें प्रैक्टिकल के अंदर ही कि इसके अंदर जो रेजिस्टेंस है वो कौन सी लगाई गई है। तो इसके अंदर देखिए इसके अंदर 10 ohm और 11 ohm के आसपास आ रही है, यानी कि इसके अंदर जो है 10 ohm की रेजिस्टेंस का यूज करा गया है 1 वाट के अंदर। तो ये देखिए ये 1 वाट की रेजिस्टेंस है, पैक कर देते हैं। एसी लाइन के अंदर जो रेजिस्टेंस होती है उसमें यहाँ पर कैप चढ़ा देते हैं, जैसे कि कोई शॉर्ट सर्किट होने के कारण ये है ये यहाँ पर या कैपेसिटर के ऊपर शॉर्ट ना हो। तो आपने देखा यहाँ पर 10 ohm की रेजिस्टेंस का यूज करा गया है। तो मैंने आपको बताया था कि आप जो है 1 ohm से लेकर 22 ohm तक की यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर यूज करा गया है हमारी 10 ohm के रेजिस्टेंस का। तो इसके अंदर क्या है देखिए फ्यूज के अंदर सिर्फ यही होता है। अब देखिए इसके अंदर 2.2 ohm का यूज करा गया है ये रेजिस्टेंस का, इसके अंदर ये रेजिस्टेंस, यानी कि रेजिस्टेंस आपकी सारी काम करेगी, आप कोई सी भी रेजिस्टेंस का यूज कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ 1 वाट की आप रेजिस्टेंस लगाएं। अगर आपका मोबाइल चार्जर है तो आप क्वार्टर वाट में लगा सकते हैं। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा।